Hello Friends, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आप अपने एक लैपटॉप या फिर पीसी का इस्तेमाल करके कैसे अपने वीडियोस के लिए थंबनेल्स बना सकते हो। अगर वहीं बात करें एंड्रॉयड फ़ोन की, तो एंड्रॉयड फ़ोन में एक पॉपुलर सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है पिक्सल लैब, जिसकी मदद से हम काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी थंबनेल्स वो भी एच डी टेक्स्ट के साथ बना सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव थंबनेल बनाने में हेल्प करता है और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर और ईजी टू यूज़ एप्लीकेशन है। लेकिन वहीं पे अगर हम पीसी पे जाते हैं तो पीसी पे बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि पेड हैं और काफ़ी ज़्यादा हार्ड इंटरफेस होता है, काफ़ी हार्ड टू यूज़ होता है और बहुत सारे प्रोफेशनल लोग ही ऐसे एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करते हैं पीसी में। और अगर आप एक बिगिनर हो, आपके पास कोई स्मार्टफोन नहीं है, आप अपने लैपटॉप की मदद से वीडियोस बनाते हो, एडिट करते हो और आप लोगों को अपने वीडियोस के लिए थंबनेल्स बनाने हैं लैपटॉप में, तो आप लोगों को परचेज़ करने पड़ते हैं काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर और आपको खुद भी पता नहीं होता कि कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करना है थंबनेल्स बनाने के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा ईजी सॉफ्टवेयर बनाने वाला हूँ जिसकी मदद से आप same to same Pixel Lab की तरह उस सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हो। पिक्सल लैब एप्लीकेशन से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर सॉफ्टवेयर है, काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ और काफ़ी यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस है। इसकी मदद से आप काफ़ी ईजिली अपने थंबनेल्स को, अपने अट्रैक्टिव थंबनेल्स को बना पाओगे अपने वीडियोस के लिए। और जिन लोगों को भी अभी पीसी में एडिटिंग करने का या फिर अपने वीडियोस बनाने का उतना एक्सपीरियंस नहीं है, या फिर जो लोग अपने लैपटॉप में से आसानी से थंबनेल बनाने वाले हैं, उन लोगों के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यार वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए यार बिना ज़्यादा टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आ चुका हूँ मैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और यहाँ पे मैं अपने गूगल क्रोम को ओपन कर ले रहा हूँ। और जिस सॉफ्टवेयर के बारे में मैं बात करने वाला हूँ उसका नाम है fotojet डिज़ाइनर। जी हाँ फ्रेंड्स, और आप लोग जैसे इसको सर्च करोगे गूगल पे, सिंपली सबसे पहला जो वेबसाइट आता है उसी पे आप लोगों को क्लिक करना है और आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप लोग सिंपली बाय नाउ पे क्लिक कर सकते हो या फिर सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। इसका थोड़ा बहुत ओवरव्यू आप लोगों को यहाँ पे दिया हुआ है, सिंपली आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसके बारे में अगर आप चाहो तो और भी जानकारी यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगी। सिंपली आप लोगों को क्या करना है, इस एप्लीकेशन को या फिर सॉफ्टवेयर को सिंपली ओपन करना है। यहाँ पे आप लोगों को पिक्सल लैब की तरह काफ़ी सारे यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन दिखते हैं, जैसे लोड प्रोजेक्ट, कस्टम साइज़ का भी आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिंपली आप जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे आप लोगों को बैनर की size, mobile size, globe graphics, block graphics और एल्बम कवर, ऐसे टाइप का आप लोगों को साइज़ मिल जाते हैं। लेकिन यूट्यूब जो भी थंबनेल का साइज़ है वो आप लोगों को देखने को नहीं मिलता, तो उसका साइज़ है ट्वेल्व एटी और सेवन ट्वेंटी पिक्सल्स। ओके, तो सिंपली आप लोगों को इसको करने के बाद अप्लाई कर इसी साइज़ के साथ, और आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप लोगों को फोटो, टेक्स्ट, क्लिप आर्ट और बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलता है। बैकग्राउंड में सबसे पहले मैं जाता हूँ, यहाँ पे आप लोग अलग अलग कलर के बैकग्राउंड को चूज़ कर सकते हो, जैसे ब्लैक हो गया, ब्लू हो गया, ग्रीन हो गया, इसी तरीके आप लोगों को अलग अलग फ्रेम्स भी देखने को मिलते हैं, अलग अलग कलर्स, ग्रेडियंट कलर्स भी देखने को मिलते हैं, जिसमें आप लोगों को डबल कलर्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारे आर्ट्स देखने को मिलते हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद इमेज आता है, यानी कि इसके अंदर आप लोग सिंपली सर्च करके भी इमेज ऐड कर सकते हो। साथ ही साथ ऐड फोटो पे क्लिक करके आप खुद के गैलरी या फिर फाइल मैनेजर से या फिर माई कंप्यूटर फाइल से भी अपने इमेज को इंपोर्ट कर सकते हो। और इंपोर्ट करने के बाद जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मैंने यहाँ पे एक यूट्यूब के आइकॉन पीएनजी इमेज को यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट किया है। इसको मैं अपने हिसाब से यहाँ पे सारी इसकी साइज़ वगैरह को मैनेज कर सकता हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ टेक्स्ट के ऑप्शन पे। टेक्स्ट पे आप लोगों को काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के टेक्स्ट देखने को मिल जाते हैं। मैं यहाँ पे सिंपली सैम्पल जो सबसे पहला है उस पर क्लिक करूँगा और इसके अंदर भी आप लोगों को काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। मैं सिंपली इसके साइज़ को बढ़ा दे रहा हूँ, इसको सही पोजीशन में लाता हूँ और इसके बाद में मैं इसको एडिट करता हूँ, मुझे इसके अंदर क्या नाम रखना है। और इसके बाद भी आप लोगों को काफ़ी सारे फ़ॉन्ट्स मिलते हैं, प्रॉपर्टीज़, इफेक्ट्स मिलते हैं, यहाँ तक कि आप लोगों को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और साइज़ का भी, कलर्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को अलग अलग जस्टिफाई या फिर राइट लेफ्ट सेंटर का भी ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को जो भी चीज़ लिखनी है, जिस भी कलर की लिखनी है, वो सारे टेक्स्ट आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सेम टू सेम काफ़ी ईजी टू यूज़ है, जैसे पिक्सल लैब एप्लीकेशन में होता है। हालांकि उतने ज़्यादा फीचर्स नहीं है इसमें, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ है। यही सबसे अच्छी चीज़ है इस सॉफ्टवेयर के बारे में। और मैं यहाँ पे काफ़ी ईजिली ये सब कुछ कर पा रहा हूँ और मैं यहाँ पे अपने टेक्स्ट को लिख रहा हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने थंबनेल सीखा तो मैं इसके फ़ॉन्ट को आसानी से सेलेक्ट कर सकता हूँ, इसके कलर्स को सेलेक्ट कर सकता हूँ। अब ये सब कुछ करने के बाद हम मैं फिर से अपने यहाँ पे सारे टेक्स्ट को ऐड करूँगा और उसके बाद फिर से मैं यहाँ पे इमेज ऐड करूँगा, क्योंकि मुझे और भी इमेजेस चाहिए होंगी और वो इमेजेस आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो या फिर अगर आपके पास टाइम है तो आप खुद के भी इमेजेस या फिर क्लिप आर्ट्स बना सकते हो। और सिंपली मैं यहाँ पे इस इमेज को इस पोजीशन में लगा दे रहा हूँ क्योंकि मुझे जो अपना थंबनेल है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाना है। अब यहाँ पर मुझे एक एरो भी चाहिए होगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को इमेज में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट्स मिलते हैं, जैसे ओपेसिटी हो गया। तो मुझे साथ ही साथ यहाँ पे मैं कंप्यूटर को भी लगा रहा हूँ क्योंकि मेरे टेक्स्ट में यही सब कुछ लिखा हुआ है और मुझे एक एरो भी चाहिए होगा। इसको आप फ्लिप भी कर सकते हो, मिरर भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे फ्लिप करके इस एरो को भी सही जगह पे लगा दे रहा हूँ। और सब कुछ कंप्लीट होने के बाद अब आप लोगों को सेव करना होगा। तो सिंपली आप लोग यहाँ पे ऊपर की साइड पे सिंपली आपने अपने प्रोजेक्ट को भी सेव कर सकते हो। यहाँ तक कि आप लोग अपने प्रोजेक्ट के साथ साथ सिंपली आप लोग को इसको डाउनलोड भी करना होगा। तो आप लोग सिंपली सेव पे जाकर यहाँ पे अपने इस इमेज का एक नाम दे सकते हो और फॉर्मेट आप लोगों को जेपीजी ही रखना है, पीएनजी नहीं रखना है। और यहाँ पे जेपीजी पे क्लिक करके आप लोगों के सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसको अगर आप चाहो तो बाय कर सकते हो, जिसकी वजह से वाटर मार्क रिमूव कर दिया जाएगा, वरना आप सिंपली कंटिन्यू कर सकते हो। कंटिन्यू करने के बाद आप लोगों का यहाँ पे आप लोगों को लोकेशन चूज़ करना है, उसके बाद आपका फ़ोटो सेव हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप चाहो तो शेयर भी कर सकते हो अपने इमेज को, वैसे मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। और यही था एक छोटा सा ओवरव्यू इस सॉफ्टवेयर के बारे में। आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो थंबनेल बनाने के लिए, और जो लोग बिगिनर्स हैं वो लोग काफ़ी आसानी से इसका यूज़ कर सकते हैं, स्टार्टिंग कर सकते हैं इसी सॉफ्टवेयर की मदद से, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ है। ख़ासतौर से जब मैंने अपने मोबाइल फ़ोन से पीसी में शिफ्ट किया तो मुझे भी एक थंबनेल मेकर ऐप या फिर सॉफ्टवेयर चाहिए था, तो मैंने काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर रिसर्च की और मुझे एप्लीकेशन मिला। इसके ऊपर आप लोगों को फ्री ट्रायल भी मिलता है और काफ़ी देर तक आप इसको फ्री में यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपका आपको वाटर मार्क को रिमूव करना रहेगा या फिर और भी एडवांस फीचर्स चाहिए होंगे तो आप लोगों को इसको बाई कर लेना है। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आप लोगों को आज का वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा, और अगर आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया हो तो यार इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करना। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। और अगर आपको कोई सजेशन है तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हो। साथ ही साथ अगर आप चाहो तो मैं Facebook, Twitter और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और हमेशा की तरह bye bye and thanks for watching.